क्रिस्पी खस्ता मज़ेदार सी सिर्फ गेहूं के आटे से आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी sindhi koki. इस रेसिपी को मेरी कज़न मिताली ने बताया है, जिसे वे अक्सर ब्रेकफास्ट में मसालेदार दही के साथ खाते हैं या फिर चटपटा सा अचार मिल जाए तो भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। सुबह के अलावा इसे आप शाम की चाय के साथ या फिर डिनर में भी खा सकते हैं। इसे आज हम बिल्कुल traditional वे में बहुत सारे टिप्स के साथ बताऊंगी, जिससे कि ये हर बार उतनी खस्ता, क्रिस्पी और टेस्टी सी बनेगी। तो चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं।
तो चलिए बिल्कुल traditional वे में बनाते हैं sindhi koki. तो इसके लिए हम बोल में डालते हैं दो कप गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिसे हम रेगुलर यूज़ करते हैं रोटी और पराठा बनाने में। तो बस वही गेहूं का आटा मैंने इस कप से दो कप लिया है। मैं अक्सर केक्स बनाती हूँ, इसलिए कप का मेजरमेंट मैं इसी से ले रही हूँ, लेकिन आप किसी भी कटोरी से मेजरमेंट ले सकते हैं। बहुत लोग यहाँ पे आटे के साथ साथ थोड़ा सा बेसन भी डालते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे नहीं डाला है। सिंपली हम आटे का ही इस्तेमाल करेंगे। तो आटे को बोल में डालने के बाद अब इसमें हम सभी मसाले डालते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम डालते हैं जीरा, जो कि मैंने दो चम्मच इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पे अगर ज़्यादा जीरा खाना पसंद करते हैं तो तीन से चार चम्मच भी ऐड करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और फिर इसमें हम डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और चलिए अब इसमें हम सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ डालते हैं, वो है शुद्ध देसी घी। अक्सर sindhi लोग इस koki को बनाने के लिए घी का ही इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो बस यहाँ पे हम दो से तीन चम्मच ही घी डालेंगे, क्योंकि हमें बिल्कुल अच्छे से इसमें मोयन लगाना है। जैसे समोसा कचौरी बनाने के लिए हम मोयन लगाते हैं ना, सिंपली उसी तरीके से हमें यहाँ पे मोयन लगाना है। हाथों से रब करते हुए बिल्कुल अच्छे से इसे हमें मिक्स करना है। मेरी सिस्टर बता रही थी कि उसके यहाँ तो घी का ही इस्तेमाल होता है मोयन लगाने में, लेकिन बहुत लोग क्या करते हैं, घी नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो उसकी जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन घी डालने से क्या होता है, जो koki है ना वो काफ़ी खस्ता सी बनती है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और खाने में भी काफ़ी रिच लगती है। तो बस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते जाइए और आगे इसे कैसे सर्व करना है ये भी मैं बताऊंगी, जिससे कि इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। और ये देखिए मिक्स करते हुए जो टेक्सचर है बिल्कुल ब्रेड क्रम्स की तरह लग रहा है ना। और ये कैसे चेक करेंगे कि मोयन बिल्कुल परफेक्ट है कि नहीं, तो इसके लिए हाथ में हम थोड़ा सा पोर्शन लेके इस तरीके से मुट्ठी में बांधेंगे और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से लड्डू की तरह बंध रहा है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। अगर यहाँ पे लड्डू की तरह नहीं बंध रहा है, टूट जा रहा है, तब आप इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर सकते हैं। तो मोयन लगाने के बाद अब चलिए इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। किसी किसी को हल्की लाल koki पसंद होती है तो इसी समय इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर नहीं डाल रही हूँ। और अब इसमें हम डालते हैं बिल्कुल बारीक कटे हुए प्याज। तो यहाँ पे प्याज ना मोटे नहीं होने चाहिए, बिल्कुल बारीक इसी तरीके से कटे होने चाहिए, तभी इसका जो टेक्सचर है बहुत अच्छा आएगा, खाने में टेस्टी लगेगा। तो दो से तीन टेबल स्पून प्याज यहाँ पे काफ़ी है। आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और फिर इसमें हम डालते हैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो ये जितना तीखा खाना आपको पसंद है उस हिसाब से इसकी क्वांटिटी को आप बढ़ा सकते हैं।
और फिर इसमें हम डालते हैं ग्रेट किया हुआ अदरक और साथ ही में इसमें हम डालते हैं बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। स्पेशली मेरी सिस्टर ने बोला यहाँ पे बिल्कुल फाइनली चॉप धनिया पत्ती डालना और खूब सारा डालना, जिससे कि टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो बस मैंने भी यहाँ पे खूब सारा धनिया पत्ती डाल दिया है और इसे हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो बस koki बनाने के लिए यही बेसिक Ingredients हमें चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। अब यहाँ पे आटा किस तरीके से लगाना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस समय में पानी नहीं ऐड करना है, सिंपली अभी इसी तरीके से मिक्स करेंगे क्योंकि नमक डालने से प्याज जो है थोड़ा सा पानी छोड़ेगा। और बस इस तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम ज़रूरत के अनुसार इसमें थोड़ा सा पानी डालते हैं। हाँ, एक बात और ध्यान रखना है कि यहाँ पे पानी एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि यहाँ पे हमें रोटी जैसा सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है और इसे गूंथना भी बिल्कुल नहीं है। सिर्फ हम उतना ही पानी डालेंगे जिससे कि अच्छी सी बाइंडिंग आ। तो आप देख रहे हैं ना, मैं धीरे धीरे करते हुए इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, एक साथ पानी नहीं डाल रही हूँ। और बस हाथों से एक साइड में आटे को इकट्ठा करती जा रही हूँ, बहुत ज़्यादा नीडिंग भी नहीं कर रही हूँ। तो इस sindhi koki को बनाने के लिए ज़्यादा सामान तो चाहिए नहीं होता है, बस छोटी-छोटी सी टिप है, इसे आप ध्यान में रखेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनती है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो video को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए आटा बिल्कुल अच्छे से बाइंड हो गया है और यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ना, रोटी जैसा बिल्कुल नरम भी नहीं है और बहुत ज़्यादा कड़ा भी नहीं है। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट आटा हमारा लग के रेडी हो गया है और इसे बिल्कुल भी स्मूथ नहीं लगाना है, ये इसी तरीके से क्रमली होता है। ये देखिए मैं तोड़ कर आपको दिखाती हूँ, बिल्कुल फटा हुआ सा आटा दिख रहा है ना, स्मूथ नहीं है। तो ऐसा ही आटा हमें चाहिए जिससे कि जो हमारी koki है ना बहुत ही खस्ता, क्रमली और काफ़ी टेस्टी बनेगी। अब चलिए इसे हम इक्वल पोर्शंस में डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर इसे हम इसी तरीके से तोड़कर हाथों में इस तरीके से फ्लैट कर लेंगे। बहुत अच्छा हमें परफेक्ट शेप नहीं देना है, ये बिल्कुल भी स्मूथ नहीं होता है। और इसी तरीके से बाकी सभी को भी हम तोड़कर ऐसे ही फ्लैट कर लेंगे। तो इस तरीके से मैंने टोटल आटे को चार बड़े पोर्शंस में डिवाइड किया है, क्योंकि ये जो koki होती है ना काफ़ी मोटी बनती है और एक ही koki खाने से आपका अच्छे से पेट भर जाएगा। अब चलिए इसे हमें बेलना है, तो बेलने के लिए लेते हैं एक पोर्शन और इसे हमें बिल्कुल हल्का ही बेलना है, क्योंकि ये koki मोटी होती है तो ज़्यादा बेलने की ज़रूरत नहीं होती है। और बेलते समय आप देख रहे हैं ना साइड्स में जो क्रैक्स आ रहे हैं ये बिल्कुल परफेक्ट है। अगर क्रैक्स आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपने बिल्कुल सही तरीके से आटा लगाया है। और अगर इस तरीके से बेलते समय क्रैक्स नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब है आपने या तो आटा को ज़्यादा गूँथ लिया है या फिर ज़्यादा पानी डाल दिया है या फिर मोयन कम है, कुछ तो आपने गलती की है जिसकी वजह से ऐसा हुआ है। तो आपने देखा मैंने किस तरीके से इसे मोटा बेला है और इसे बेलने के बाद ऊपर से हम इस तरीके से स्लिट कर देते हैं, जिससे कि koki जब आप सेकेंगे ना तो बिल्कुल अंदर तक हीट जाएगी और बिल्कुल अच्छे से पकेगा। तो इस स्टेप को मिस नहीं कीजिएगा। और इसी तरीके से बाकी सभी koki भी हम बना लेंगे। अब यहाँ पे बेलते समय आप चाहें तो थोड़े से सूखे आटे को भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। और कभी-कभी क्या होता है कि ठंड में घी बहुत अच्छे से जम जाता है, जिससे कि बेलते समय परेशानी होती है। तो ठंड में इस koki को कैसे बनाया जाता है ये मैं आपको आगे दिखाती हूँ। अब चलिए इसे कैसे सेकना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मैंने तवा को अच्छे से गर्म कर लिया है और गर्म तवा के ऊपर रख कर koki को हम लो फ्लेम पर रखकर नीचे की तरफ से सेकेंगे।
इसे सेकने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि ये मोटी होती है, तो इसे पाँच से छः मिनट तो आराम से लग जाता है सेकने में, इसलिए थोड़े से पेशेंस की ज़रूरत है। लेकिन बनने के बाद ये बहुत ही खस्ता क्रिस्पी सी और खाने में बहुत मज़ेदार लगती है। तो इस तरीके से थोड़ा सा नीचे की तरफ सेकने के बाद अब इसे हम पलट देते हैं और ऊपर से हम लगाते हैं घी। तो घी यहाँ पे आप खूब सारा लगाइए जिससे कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तेल में भी आप सेक सकते हैं, लेकिन ट्रेडिशनली इसे घी से ही सेका जाता है जिससे कि घी पूरा अंदर तक जाता है और बिल्कुल अच्छी खस्ता सी बनती है ये हमारी कोकी। तो बिल्कुल हल्की हल्की आंच पे इसे उलट पलट के घी लगा के बिल्कुल अच्छे से हम इसे कुक करेंगे। इसे स्पैचुला से प्रेस करते हुए कुक करेंगे जिससे कि ये इवनली चारों ओर से अच्छे से सिक जाए और बहुत ही बढ़िया सा कलर आए। तो ये देखिए पाँच से छः मिनट में ये कोकी बन के रेडी हो गई है। कलर देखिए कितना अच्छा आया है, पूरी अंदर तक सिक गई है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मेरे किचन में और काफ़ी खस्ता सी बनी है। और चलिए जब ठंड का समय हो तो इस कोकी को कैसे बनाएं, तो यहाँ पे जो मैंने आटा लिया है इसे हम थोड़ा सा पैन के ऊपर रखकर गर्म कर लेंगे। ठंड के मौसम में घी जम जाता है जिससे कि आसानी से बेला नहीं जाता है। गर्म करने से क्या होगा, घी थोड़ा सा मेल्ट होगा और बेलना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो हल्का सा ही इसे हम गर्म करेंगे, यहाँ पे सेकना नहीं है। और फिर इसे हम सेम उसी तरीके से बेल के हल्का सा स्लिट करके तवा पे उलट पलट कर सेक लेंगे। अब चलिए इसे सर्व कैसे करना है। इसे आप चाहें तो राज चाची के मसालेदार अचार के साथ सर्व कर सकते हैं जो कि पूरी तरीके से घर में बना हुआ है। और अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो इस अचार के साथ कोकी बहुत ही ज़बरदस्त लगेगी। अगर आप इस अचार को खरीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहाँ पे क्लिक करके इसे बाय कर सकते हैं, या फिर इसे सुबह के ब्रेकफास्ट में दही के साथ भी सर्व करेंगे तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है 200 ग्राम दही और अब इसमें हम डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालते हैं, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डालेंगे और जीरा पाउडर भी डाल देते हैं। तो बस इन मसालों को डालकर बिल्कुल अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और ये हमारा बहुत ही चटपटा सा दही रेडी हो गया है जो कि कोकी के साथ तो बहुत ही अमेजिंग लगता है। हम्म, तो ये हमारी करारा क्रिस्पी कोकी बन के रेडी हो गई है। नॉर्मली सिंधी इसे ब्रेकफास्ट में खाते हैं, लेकिन आप सुबह और शाम कभी भी खा सकते हैं। और ये इतनी मोटी होती है कि एक ही कुकी में आपका पेट पूरा अच्छे से भर जाएगा। Thank you Mitali for this wonderful recipe. और अगर आप भी चाहते हैं कि मैं आपकी रेसिपीज़ अपने चैनल पे शेयर करूं तो आप मुझे ratio at the rate mints recipes dot com पर मेल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी रेसिपी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
इससे पहले मैंने आलू के पराठे और पूरियाँ भी बनाई थी जो कि बहुत ही मसालेदार चटपटी सी बनी थी। तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।